लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि किंग शी और फैंग हान मॉलिन को ढूंढते ढूंढते डीमन गॉड एल्डर आ पहुँचे थे, जहाँ पर मॉलिन और किंग शी के बीच में फाइट होती है, जिसमें किंग शी मॉलिन पर भारी पड़ती है। आखिर में वो उसका गॉड उसे छीन लेती है। तो दोस्तों देखेंगे आज के एक्सप्रेशन में क्या होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम मॉलिन को देखते हैं जो इस समय बौखलाया था और वो वापस से अपनी पावर से ब्लड सेक्रीफाइस करने लगा। ये देख करके किंगशी भी हैरान थी, क्योंकि इस समय मॉलिन अलग ही रूप में नज़र आ रहा था जो कि काफ़ी भयानक था। वहीं दूसरी तरफ़ हमें वापस से उसी एल्डर को दिखाया जाता है जो अपने डिसिपल से पूछता है किंगशी कहाँ है, जिस पर डिसिपल बोला किंगशी अभी तक लौट करके नहीं आई, मुझे डर है कि वो अभी भी उसी डेजर्ट में ही होगी, पर आप टेंशन ना करें, ब्रदर हुआ उनकी तलाश में गए हैं। तब दूसरा डिसिपल बोला, मास्टर आपने अभी अभी सिस्टर किंगशी को प्रमोट किया था, आपने कुछ जल्दबाजी कर दी, आपको थोड़ा सोचना था। एल्डर ने कहा, जो भी है मैं किंगशी को लेकर के ज़्यादा फिक्र नहीं करता क्योंकि वो सीनियर है और एक मॉन्क भी है, वो काफ़ी समझदार है। और बाकी के डिसिपल्स का क्या हुआ? डिसिपल ने कहा, उनमें से छः डिसिपल्स लौट आए हैं पर दो डिसिपल्स अभी तक नहीं लौटे। जिस पर मास्टर ने कहा, पर मुझे जिन शिटी आई की फिक्र हो रही है जो ज़रूर कुछ तो गलत कर रहा होगा। वहीं अब हमें वापस से फेंग बायू को दिखाया जाता है जो कि मास्टर की ही बातें सुन रहा था। वहीं मास्टर उन दोनों डिसिपल्स को काम पर लग जाने का बोला। वहीं फेंग बायू को एक बॉक्स से आवाज़ आई। वो उसे कहती है, फेरी डेमन के बीच में वॉर स्टार्ट होने वाला है और तुमको इस समय यूहाओ माउंटेन में होना चाहिए था, वहाँ तुम्हारे लिए बहुत काम है। जिस पर बायू बोला, मैं एक हेड मास्टर हूँ तो मेरे पास में करने के लिए बहुत काम है और तुम क्या करते हो इस बॉक्स के अंदर, तुम क्यों नहीं चले जाते वहाँ पर हेल्प करने के लिए। बॉक्स से वापस से आवाज़ आई और बोली, अगर ऐसा है तो क्यों ना हम अपनी पोजीशन एक्सचेंज कर लेते हैं ताकि तुमको भी पता चले कि एक एल्डर पर कितनी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। वहीं फांग हान गुस्से में मोलिन पर कूद पड़ता है, ये कहते हुए कि, कि वो होंगे की मौत का बदला लेकर के रहेगा। मोलिन उसको रोकते हुए बोला, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? ना ही तो मैंने ना ही तुमने कभी हमने एक दूसरे का कुछ बिगाड़ा है, तो तुम बार बार क्यों मेरे सामने आ जाते हो? जिस पर फांग हान बोला, तुमने मेरी होंगई को मारा है जिसका मैं तुमसे आज बदला लेकर के रहूंगा, और उसे जोरदार पंच मारता है जिससे मॉलिन दूर जाकर के गिरा। और अब मॉलिन गुस्से में था क्योंकि उसका ब्लड सेक्रीफाइस भी टूट चुका था और दोनों वापस से एक दूसरे पर हमला करते हैं। पर इस बार भी मॉलिन मूंगी खाता है और फांग हान की स्वाड की वजह से अब उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और वो बस पागलों के जैसे चिल्ला रहा था क्योंकि उसकी आंखें कम्प्लीटली डिस्टर्ब हो चुकी थी। वहीं जिटियांग को भी होश आ चुका था। मॉलिन भी यहाँ वहाँ फांग हान को पकड़ने की कोशिश कर रहा था पर अब वो उसके हाथ ही नहीं आता क्योंकि उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। और अब आखिर में फांग हान उस पर एक और अटैक करता है जिसमें वो उसके सर को उसके धड़ से अलग कर देता है। पर फांग हान अभी भी गुस्से में था तो किंग शी आकर के उसे शांत करती है। फांग हान होंगे को याद करते हुए कहता है कि आज मैंने तुम्हारा बदला ले लिया। तभी किंग शी बोली, तुमने जाने अनजाने में ही सही पर मोलिन को मार डाला है मतलब कि अब हमें आने वाले खतरे के लिए सावधान रहना होगा। पर उन्होंने देखा मॉलिन का सर अभी भी ज़िंदा था और वो कुछ चैटिंग कर रहा था। डीमन गॉड को समन करने के लिए ये देख करके किंगशी हैरान थी और देखते ही देखते वो सेवन पिलर्स में से रोशनी के साथ में कुछ उनके सामने आकर के गिरा। पर उससे पहले वो दोनों वहाँ से जंप कर बच जाते हैं और उन पिलर्स की रोशनी में से एक डीमन निकला जो बहुत ही ज़्यादा भयानक लग रहा था, जिसके पेट में भी उसको एक और मुँह होता है और उसकी आवाज़ भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, जिसे बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा था। वहीं जिटियान भी वापस से उसकी आवाज़ को सुनकर के बेहोश हो जाता है। वहीं किंग शी डबल स्नेक से अपने आसपास में एक बैरियर बना लेती है, पर फांग हान का उस आवाज़ को बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा था। वो ड्रैगन से हेल्प माँगता है। ड्रैगन भी फ़ौरन युआन चेन स्पिरिट का यूज़ कर अपने सोल को फांग हान की सोल से कनेक्ट कर लेता है, जिससे कि अब फांग हान भी खुद को संभाल पा रहा था और अब फांग हान और डीमन का आमना सामना होता है। डीमन फांग हान से बोला, मानना पड़ेगा तुम काफ़ी बहादुर हो, मेरे ही अल्टर में आकर के तुमने मेरे खास बंदे को मार डाला जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। जिस पर किंग शी बोली, डीमन गॉड तुम्हारे प्लान किए गए सेवन इविल गॉड्स अब मेरे कंट्रोल में है, तो अब तुम क्या करोगे? डीमन गॉड ने कहा, वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा खास ट्रेजर हुआ करता था, पर अब मुझे उनकी परवाह नहीं है, क्योंकि सेवन डेविल एम्परर और थ्री डीमन एम्परर दोनों के बीच में ऑफेंसिव और डिफेंसिव समझौता हो चुका है। जियान डाओ के साथ में वो फाइट करने के लिए एक साथ रेडी है और तुम मेरे सामने एक मामूली सी डिसिपल हो जो मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। फांग खान उसे देख करके हैरान था क्योंकि वो एक जियान डीमन था। फांग हान को लगता है कि कोई इमोर्टल उसका सामना नहीं कर सकता, पर उसने देखा किंग शी उसके ठीक आमने सामने खड़ी होकर के बातें कर रही थी। वहीं किंग शी डबल स्नेक और ड्रैगन को रिलीज करती है जो उस डीमन के आसपास फ्लो कर रहा था, पर उस डीमन गॉड के सामने वो मक्खी के जितना लग रहा था। और अब किंग शी वापस उस पर हमला कर देती है, पर डीमन के आगे वो सब बेकार था। अब किंग शी भी वहां से जाने की कोशिश करती है तो डीमन गॉड उसके ड्रैगन को पकड़ करके तीर मारता है। वहीं वायु अभी भी उस बॉक्स से ही बात कर रहा था। बॉक्स उसे पूछता है, क्या तुम किंग यू के लिए वरीड हो रहे हो? क्या तुमको उससे कुछ खास मिलने वाला था? पर अफसोस वो अब काफ़ी दूर जा चुका है। पर वायु ने कहा, मैं उस डीमन के बारे में सोच रहा हूँ कि वो खुद आने की जगह अपने चमचों को यहाँ वहाँ क्यों भेज रहा है। जिस पर बॉक्स बोला, तुम अपने डिसिपल्स को उसके पास क्यों नहीं भेज देते? बायू ने कहा, ये सब बात करने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि फेरी और डेविल के बीच की फाइट कभी भी खत्म नहीं होने वाली। अब हमें किंगशी को दिखाया जाता है जो कि बुरी तरह से घायल हो चुकी थी और उस डीमन से बचने के लिए उसने हर तरफ फॉग स्पीड कर दिया था। वो फांग हान को लेकर के वहां से जाने लगी, लेकिन तभी डीमन उसके ड्रैगन को पकड़ लेता है। किंगशी और फांग हान भी जंप कर बच जाते हैं। Kingshi lord thunder electric mother create करती है, जिसे देख करके डीमन बोला, तुम्हें लगता है तुम्हारी ये पावर मेरा कुछ बिगाड़ सकती है, जो कि तुम गलत सोच रही हो। अब किंगशी वापस से उस पर हमला कर देती है, पर डीमन उसके हमले को इजीली रोक रहा था। किंगशी वापस से अपने फुल पावर का यूज कर उस पर हमला करती है, पर फिर भी डीमन गॉड का कुछ भी नहीं बिगड़ता।
इवन वो इजीली उस इलेक्ट्रिक मदर को डिस्टर्ब कर देता है। इसमें किंग शी भी पूरी तरह से घायल होकर के नीचे गिरने लगी तो डीमन उसे पकड़ने को अपना हाथ बढ़ाता है। फांग हान ये देख करके पैनिक हो गया था। किंग शी फांग हान को देख करके समझ जाती है और जल्दी ही डीमन को एक फॉर्मेशन में कैद कर फांग हान को लेकर के वहाँ से निकलती है, क्योंकि वो फॉर्मेशन उसे ज़्यादा देर तक कैद करके नहीं रख सकती थी। और उन दोनों के निकलते ही डीमन उस शील्ड को तोड़ करके बाहर निकल आया और इस समय डीमन बौखलाया था। वहीं जिटी आन भी चुपके से उसे देख रहा था और उसे देख करके उसके डर के मारे हालत खराब हो रही थी। डीमन भी उसे देख लेता है, जिस पर जिटी आन उसके आगे गिड़गिड़ाने लगा। डीमन ने कहा, अगर तुम मेरे लिए काम करते हो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा और ज़ोर से दहाड़ता है, जिसका ऑरा इतना पावरफुल था जिसे सीनियर हुआन भी फील करता है और वो उसे फॉलो करने निकल पड़ता है। वहीं किंग शी फांग हान को कहती है, उस डीमन ने तुम पर भी हमला किया था पर तुम इजीली सर्वाइव कर गए, लेकिन मेरी हालत बुरी हो रही है क्योंकि किंग शी अब इस समय बुरी कंडीशन में थी। वो उससे पूछती है कि तुम्हारे पास में कोई ऐसा सीक्रेट है, लेकिन फांग हान चुप था, वो उसे कोई भी जवाब नहीं देता। अब किंग शी की हालत और ज़्यादा ख़राब हो रही थी, जिस पर किंग शी वहीं बैठ करके कल्टीवेशन करने बैठ जाती है। पर उससे पहले वो फांग हान को एक बोतल देते हुए बोली, इसमें सेवन इविल कार्ड्स हैं जिन्हें तुम यूज़ कर सकते हो, लेकिन ब्लड सेक्रीफाइस के बाद ही। और हम देखते हैं जैसे ही फांग हान उस बोतल को टच करता है तो वो ब्लड सेक्रीफाइस हो चुका था, क्योंकि फांग हान के हाथ पर चोट लगी थी जिसमें से ब्लड निकल रहा था। किंग शी कल्टीवेशन कंटिन्यू करती है, तभी फांग हान को किसी के हंसने की आवाज़ आई। फांग ने देखा वो तो चिटियान था। फांग हान उसे पूछता है कि वो यहाँ पर किस लिए और क्यों आया है, लेकिन चिटियान को फांग हान के हाथ में वो बोतल नजर आई। चिटियान उससे वो बोतल माँगता है, जिस पर फांग हान ने कहा ये बोतल वो उसे अभी नहीं दे सकता क्योंकि ये सीनियर सिस्टर का ट्रेजर है और अगर आपको ये चाहिए तो आपको भी सीनियर सिस्टर के रिकवर होने का वेट करना होगा। जिस पर चिटियान ने कहा मैं भी तुम्हारे साथ हूँ और उन डीमंस के अगेंस्ट। पर फांग हान माफ़ी मांगते हुए मना कर देता है। इस पर चिटियान को गुस्सा आ गया और वो फांग हान पर हमला कर देता है, पर फांग हान चिटियान का सामना नहीं कर सकता था क्योंकि वो एक ट्रू डिसिपल था, पर उसे उसके हमले से बचना था, जिसके लिए वो उन सेवन इविल स्पीड का यूज़ कर अपने चारों ओर एक प्रोटेक्शन ऑरा क्रिएट कर लेता है। और जब चिटियान उस पर हमला करता है तो उससे टकराते ही उसका अटैक डिस्टर्ब हो गया और अब चिटियान वापस से फांग हान पर पाम अटैक कर देता है। फांग हान उसके अटैक को रोकते हुए बोला, हम तीनों एक ही सेक्ट युहुआ सेक्ट के डिसिपल हैं और तुम एक ट्रू डिसिपल हो जो कभी किसी भी डिसिपल को नहीं मार सकता। तुम अपने सेक्ट के रूल्स को तोड़ रहे हो। चिटियान उसका मजाक बनाते हुए बोला, पर तुम तो एक आउटसाइडर सर्वेंट हो, तो तुम्हें क्या पता कि रूल्स क्या होते हैं। और अपनी पावर को उस पर और ज़्यादा प्रेशर बनाने लगा, जिसे संभाल पाना फांग हान के लिए मुश्किल हो रहा था। तभी उसे ड्रैगन याद आया और ड्रैगन को भी पता चल गया कि फांग हान को उसकी मदद की ज़रूरत है। वो फांग हान को अपनी पावर और, और उस बोतल की इविल पावर के साथ में मर्ज करने का बोला।
फांग हान जैसे ही उस बोतल को टच करता है, उसकी प्रोटेक्शन शील्ड और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, जिससे कि उसे जिटियान के पाम अटैक का प्रेशर काफ़ी कम फील हो रहा था। अब ड्रैगन को सोना था, उसने कहा, पर तुम फिक्र मत करना, मेरे सोते समय भी मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा। और अब हमें फांग खान की बैक पर दिखाया जाता है जो कि ड्रैगन बना था, जिस पर ड्रैगन नजर आ रहा था। ड्रैगन उसे कहता है, अगर तुम गोल्डन एलेक्सर और ड्रैगन पिक्चर को एक साथ में कल्टीवेट कर लेते हो तो तुम सीक्रेट रियम तक पहुंच सकते हो, जो कि काफ़ी हाई लेवल होगा। इसके बाद में तुम काफ़ी स्ट्रांग हो जाओगे। वो दोनों आपस में बातें कर ही रहे थे कि जिटियन वापस से अपनी पावर को और ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। ये देख करके ड्रैगन उसे किंग शी की दी पोर्टल याद दिलाता है, जिसमें सेवन इविल कार्ड्स थे, जिसमें से कुछ पॉइजन्स इंसेक्ट भी थे, और बोलता है, अगर तुम कार्ड्स को अपने माइंड से कंट्रोल करते हो तो ये तुम्हें इस जिटियान से पीछा छुड़ाने में हेल्प कर सकते हैं। ड्रैगन की बातें सुनकर के फांग हांग को भी अच्छा लगता है और वो उसकी हाँ में हाँ कर देता है। और इसी के साथ में हमारी आज की एक्सप्रेशंस खत्म हो जाती है। तो दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा, क्या फांग हान जिटियान का सामना कर सकेगा?